नमस्कार दोस्तों, मैं हूं GR चौधरी। मेरी यूट्यूब क्लास में आपका तहे दिल से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम कंप्यूटर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न पढ़ेंगे, तो वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। तो प्रथम क्वेश्चन है, कंप्यूटर में काम करने के लिए किस सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है? तो कंप्यूटर में काम करने के लिए एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है। प्रोग्राम हेतु विकसित की गई सर्वप्रथम भाषा कौन सी है? तो कंप्यूटर में प्रोग्राम हेतु विकसित की गई सर्वप्रथम भाषा है वो है फोरट्रॉन। फोरट्रॉन है वो कंप्यूटर की प्रथम भाषा है जो प्रोग्राम विकसित करने के लिए शुरू की गई। सी, बेसिक, कोबाल और जावा किस भाषा के उदाहरण हैं? तो उसे क्या कहते हैं? तो ये एक हाई लेवल की भाषाएं हैं जो कंप्यूटर में काम में ली जाती है। कंप्यूटर भाषा फोरट्रॉन किस क्षेत्र में उपयोगी है? तो ये विज्ञान के क्षेत्र में उपयोगी है। डीवीडी किसका उदाहरण है? तो डीवीडी ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण है। टेलीप्रोसेसिंग तथा टाइम शेयरिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर में हुआ था? तो तृतीय पीढ़ी के कंप्यूटरों में टेलीप्रोसेसिंग और टाइम शेयरिंग का प्रयोग हुआ था। पहले से ऑन कंप्यूटर को रीस्टार्ट किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? तो वार्म बूटिंग है उसको कहा जाता है। यदि कंप्यूटर पहले से ही ऑन हो और उसको रीस्टार्ट किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? Warm booting. इंटरनेट में प्रयुक्त कंप्यूटर लैंग्वेज है तो जावा है एक इंटरनेट में प्रयुक्त कंप्यूटर लैंग्वेज है यानी भाषा है। कैरी क्या है? तो एक सब सुपर कंप्यूटर है। कंप्यूटर में अनवरत विद्युत आपूर्ति का संपर्क रूप है तो यूपीएस है। फाइल एक्सटेंशन किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है? तो फाइल टाइप को आईडी एडिटिफाइड करने के लिए एडिटिफाइड करने के लिए है वो फाइल एक्सटेंशन का प्रयोग किया जाता है। कीबोर्ड में फंक्शन की की संख्या कितनी होती है? तो कीबोर्ड में फंक्शन की की संख्या बारह होती है। कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं? तो कंप्यूटर दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी का कंप्यूटर है? तो ये चौथी पीढ़ी का कंप्यूटर है। कंप्यूटर से पढ़े जाने वाले अलग अलग लंबाई चौड़ाई की लाइनों वाले कोड को क्या कहते हैं? तो उसे बार कोड के नाम से जाना जाता है। मॉड्यूलेटर डी मॉड्यूलेटर का सामान्य नाम क्या है? तो इसे मॉडम के नाम से जाना जाता है। एक्सेल वर्कबुक संग्रह क्या है? तो एक वर्कशीट का ये संग्रह है। ओरेकल क्या है? तो एक डाटाबेस सॉफ्टवेयर है।
पास्कल एक कंप्यूटर की एक भाषा है। वह बिंदु जिस पर डाटा कंप्यूटर में प्रवेश करता है या निकलता है टर्मिनल कहलाता है। सेल फोन में किस प्रकार के स्टोरेज डिवाइस का उपयोग किया जाता है? तो फ्लैश स्टोरेज डिवाइस का उपयोग किया जाता है। सॉफ्ट कॉपी एक आउटपुट है तो हार्ड कॉपी क्या है? कि प्रिंटेड आउटपुट है। यदि सॉफ्ट कॉपी क्या है, एक आउटपुट है, तो हार्ड कॉपी क्या है? हार्ड कॉपी एक प्रिंटेड आउटपुट है। ईडीपी क्या है? इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग इसकी फुल फॉर्म है। वे वर्ड्स जिन्हें प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में अपने स्वयं को उपयोग के लिए अलग अलग रखा जाता है उसे रिजर्व्ड वर्ड कहा जाता है। परस्पर संबंधित रिकॉर्डों के समूह को डाटाबेस कहा जाता है। डिस्क को ट्रकों तथा ट्रैकों तथा सेक्टरों में विभाजित करने की प्रक्रिया फॉर्मेटिंग कहलाती है। डिस्क को ट्रैकों तथा सेक्टरों में विभाजित करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? फॉर्मेटिंग। विश्व का प्रथम कंप्यूटर नेटवर्क माना जाता है तो अर्पानेट है वो विश्व का प्रथम कंप्यूटर नेटवर्क माना जाता है, अर्पानेट। मदरबोर्ड में क्या रहता है जो मदरबोर्ड पर सीपीयू को दूसरे पुर्जों से जोड़ता है? तो सिस्टम बेस है वो मदरबोर्ड पर सीपीयू को दूसरे पुर्जों से जोड़ता है। यूनिक्स नामक ऑपरेटिंग प्रणाली विशेष रूप से प्रयोग में लाई गई वेब सर्वरों में। एक्सेल स्प्रेडशीट का एक्सटेंशन है XLS। रैम वोलेटाइल मेमोरी क्या है? तो डाटा रिटर्न करने के लिए इसे सतत पावर सप्लाई की जरूरत होती है। ईमेल पते के दो भाग कौन कौन से होते हैं? प्रयोक्ता का नाम और डोमेन नाम। Very very important question. किस प्रिंटर द्वारा एक स्ट्रोक में एक अक्षर प्रिंटर होता है? तो डाटा मैट्रिक्स प्रिंटर में एक स्ट्रोक में एक अक्षर प्रिंट होता है। यदि आपका कंप्यूटर खुद को रिबूट करता रहता है तो संभावना है कि इसमें क्या है? वायरस है। उस नेटवर्क टोपोलॉजी का क्या नाम है जिसमें प्रत्येक संभावित नोड में द्विदशीय कड़ियाँ होती है? तो मैश है, उसमें द्विदशीय कड़ियाँ होती है। प्रोग्राम हेतु विकसित की गई सर्वप्रथम भाषा फोर्ट्रान। वर्ड डॉक्यूमेंट का डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन क्या है? डॉस, डीओसी। भारत में सर्वप्रथम दिखाई जाने वाली कंप्यूटर वाई सी ब्रेन। वह सर्किट बोर्ड जिसमें सीपीयू व अन्य चिप होती है उसे क्या कहते हैं? मदरबोर्ड कहा जाता है। जंक ईमेल क्या है? तो स्पैम है वो जंक ईमेल है। कैड शब्द का संबंध कंप्यूटर से डिजाइन से है। ए एल यू क्या है? Automatic logic unit.
Arithmetic sorry arithmetic logic unit A L U. Google क्या एक सर्च इंजन है। भाषा जिसे कंप्यूटर बिना ट्रांसलेशन प्रोग्राम में के समझ लेता है उसे क्या कहते हैं? मशीनी भाषा। पॉइंट एंड ड्रा डिवाइस कहलाता है माउस। लिनक्स एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। ट्रैक बॉल किसका उदाहरण है? पॉइंटिंग डिवाइस का उदाहरण है track ball. Electronic component component वाले थिन प्लेट या बोर्ड को क्या कहते हैं? तो सर्किट बोर्ड कहते हैं। अंतिम क्वेश्चन है, किस प्रिंटर द्वारा स्टॉक से अक्सर प्रिंट होते हैं? तो डाटा मैट्रिक्स प्रिंटर से अक्सर प्रिंट होते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।